दोस्तों नमस्कार, N C E R T गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम K.C. Sinha ऑथर के प्रश्नावली आठ दशमलव एक के प्रश्न संख्या चार के तीसरे भाग को देखने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो आइए प्रश्न संख्या चार क्या है देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चार है, त्रिभुज ए बी सी में कोण ए नब्बे डिग्री यानी कि समकोण है, तब साइन बी कॉस सी तथा टैन बी के मान निम्नलिखित में प्रत्येक में बताए। यानी कि इन दोनों इन तीनों का मान ये जो दिया गया है इससे हमें निकालना है अलग अलग करके। तो आइए हम जो दिया गया है प्रश्न संख्या ए में, इसका जो पहला भाग है ए है, तो आइए ए में जो दिया गया हम लिख लेते हैं पहले। ए में क्या दिया गया है, ए बी बराबर बारह, ए सी बराबर पाँच, बी सी बराबर तेरह, तेरह यही दिया गया है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें एक समकोण त्रिभुज बनाना पड़ेगा। तो आइए हम एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पे समकोण त्रिभुज ले लिया है। देखिए प्रश्न में कह रहा है हमारा कोण ए क्या है 90 डिग्री और 90 डिग्री का कोण ये है, तो कोण ए यहाँ पे हो जाएगा और बचा बी सी, तो बी यहाँ पे दे दीजिए और सी यहाँ पे, ठीक है। आप चाहे तो उल्टा उल्टा सीधा करके भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ए बी बराबर कितना है बारह, तो ये हो गया बारह ए बी, ए सी पाँच है, ए सी पाँच, बी सी तेरह है, बी सी तेरह। दोस्तों अब हमें मान किसका निकालना है, तो साइन बी का और कॉस सी का और टेन बी का। तो आइए पहले हम साइन बी लिख लेते हैं, साइन बी, साइन बी। अब देखिए साइन थीटा बराबर क्या होता है, पी बटे एच, यानी कि लंब बटे कर्ण। और यहाँ पे देखिए अगर कोण बी के लिए, तो बी के लिए लंब क्या हो जाएगा, देखिए बी यहाँ पे है तो बी के सामने वाला भुजा क्या कहलाता है, पी कहलाता है, यानी कि इसके सामने वाला भुजा क्या कहलाएगा, लंब। समकोण के सामने वाला भुजा कर्ण, और जो बच जाता है वो आधार यानी कि बेस कहलाता है। तो अब इसी से हमें सभी पर बैठा देना है। तो क्या हो जाएगा, इसके बी के लिए पी कौन सा हो जाएगा, पाँच, पाँच, और एच कितना हो जाएगा तेरह। तो यही हमारा साइन बी का मान आ गया है। अब बोल रहा है कॉस सी और टेन कितना है, टेन बी का। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे cos C, cos C, cos theta बराबर क्या होता है, बी बटे एच, यानी कि आधार बटे कर्ण। अब देखिए सी ये है और सी के सामने वाला भुजा क्या हो जाएगा, इसके लिए पी ये बारह हो जाएगा, लेकिन हमें यहाँ पे पी नहीं चाहिए, तो एच कौन सा है, एच तो यही रहेगा और पी बी ये हो जाएगा, तो पाँच बटे तेरह इसका भी हो जाएगा। देखिए बी बी ये हो जाएगा और एच ये हो जाएगा, तो तेरह। इसी तरह से हमारा इसका भी निकल गया है। अब है tan B, tan B, tan theta बराबर क्या होता है, पी बटे बी, पी बटे बी। अब देखिए बी के लिए कर रहा है, बी के लिए पी कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच, और बी तो एच ये है, बी ये बारह हो जाएगा। तो इसी तरह से हमारा पहला जो दिया गया है ए का, ए का आंसर हमारा निकल गया है, एन एस आंसर निकल चुका है। अब इसी प्रकार से हम बी का भी मान निकालेंगे। तो आइए लिख लेते हैं जो दिया गया है पहले। बी में क्या है, ए बी बराबर बीस, ए सी बराबर इक्कीस और बी सी बराबर उनतीस। तो हमने सवाल उतार लिया है। अब चलिए बी के लिए भी एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज ले लिए हैं। अब इसमें कोण ये सभी में 90 डिग्री होगा, ये लिख देंगे और यहाँ पे बी लिख देंगे और यहाँ पे सी लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पे ए बी बराबर कितना है, बीस, तो ए बी हो गया बीस, ए सी है इक्कीस, ए सी ए सी ए सी यहाँ से होगा इक्कीस और बी सी है उनतीस, बी सी कितना है तो उनतीस, यही है। और हमें इसी से हमें अभी मान निकालना है। तो पहला जो दिया गया है वो क्या है, साइन बी, साइन बी क्या होता है, पी बटे एच होता है। और यहाँ पे देखिए साइन बी, तो बी के सामने वाला क्या हो जाएगा, पी, तो पी का वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन यानी कि इक्कीस, और एच तो यही रहेगा, समकोण के त्रिभुज वाला सामने वाला भुजा एच कहलाता है, यानी कि एच जो है ना कभी नहीं बदलता, ये उनतीस है तो उनतीस ही रहेगा, यहाँ का वहाँ नहीं जाएगा, तो उनतीस लिख देंगे, उनतीस। अब है कॉस सी, कॉस सी, तो कॉस सी बराबर क्या होता है, कॉस थीटा बराबर होता है बी बटे एच। अब देखिए सी के लिए यहाँ से पी ये हो जाएगा, एच तो ये है तो बी ये कहलाएगा, तो बी इक्कीस बटे उनतीस ये भी हो जाएगा इक्कीस बटे उनतीस। अब है tan B, tan B, tan B बराबर क्या होता है, पी बटे ए, पी बटे बी, तो यहाँ देखिए बी, तो बी के लिए पी इक्कीस हो जाएगा और एच तो ये है तो बच गया जो बीस, तो बीस क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यही इसका आंसर आ गया। आशा करते हैं कि आप सबको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम जो तीसरा भाग यानी कि सी दिया गया है उसे भी लिख लेते हैं। सी में क्या दिया गया है, बी सी बराबर root under two, root under two, A B बराबर ए सी बराबर वन, ये दिया गया है। तो आइए इसके लिए भी हम एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पे समकोण त्रिभुज ले लिया है। देखिए इसके लिए भी ए ये हो जाएगा, बी ये हो जाएगा, सी ये हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे बी सी बराबर रूट अंडर टू है तो बी सी ये हो जाएगा रूट अंडर टू, क्या हो जाएगा root under two, A B बराबर ए सी और ए सी बराबर वन है, ए सी का मान भी वन है और ए बी का मान भी वन है, इस साइड जगह नहीं है इसलिए हम अंदर में ही लिख दिए हैं। अब इसी से हमको मान निकलना है।
तो आइए पहले क्या दिया गया है, sine B, sine B, sine theta बराबर क्या होता है, पी बटे एच, लंब बटे कर्ण। तो देखिए बी है तो बी के लिए एच कौन, पी कौन हो जाएगा, एक यहाँ वाला हो जाएगा एक, और इसमें एच कौन है, समकोण के सामने वाला एच होता है, तो root under two, one by root under two आ जाएगा इसका। उसके बाद है cos C, cos C, cos C, cos theta बराबर क्या होता है, बी बटे एच, आधार बटे कर्ण। आधार कौन हो जाएगा सी के लिए, ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा एच, तो ये हो जाएगा बी, तो क्या हो जाएगा one by root under two हो गया। अब है हमारा टेन बी, टेन बी, तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, पी बटे बी, यहाँ पे लिख भी देते हैं पी बटे बी। तो पी देखिए बी के लिए पी वन हो जाएगा और बी कौन सा हो जाएगा, एच तो ये है और पी ये है, तो ये वन हो जाएगा। तो वन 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 के नीचे वन नहीं रहेगा तो इसके लिए वन आ जाएगा, खाली वन लिख सकते हैं। यही हमारा आंसर हो गया।
आशा करते हैं दोस्तों कि आप सभी को वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी प्रकार का डाउट हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।